हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? हम हाजिर हैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा चार की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम का पाठ स्वतंत्रता की ओर। ये हमारा जैसा कि आप कोड में देख रहे हैं कि नाइन्थ चैप्टर है और ये हमने इसकी रिवीजन के लिए जो हमने क्लास टेस्ट लिया था उसके सॉल्यूशन की वीडियो बनाई है, ठीक है, ताकि बच्चों को जो भी डाउट्स रहते हैं वो क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आजकल रिवीजन वर्क चल रहा है और चलिए हमारा टेस्ट का सॉल्यूशन देखते हैं। ये था हमारा क्लास टेस्ट, ठीक है। इसमें एक प्रश्न था कि धनी आश्रम में क्या काम काम करता था और पेड़ के लिए चार विशेषण शब्द लिखने थे, दो शब्दों के अर्थ लिखने थे, चरखा और स्वतंत्र, और तीन थे वाक्य पूरे करने थे, ठीक है। वाक्य अधूरे वाक्य दे दिए हैं, डैश लगा दिया है, तो वहाँ पर आपको कुछ लिखना है और वाक्य को पूरा करना है। तो चलिए देख लेते हैं। धनी आश्रम में क्या काम करता था, तो आपने सबने पाठ में पढ़ा है कि धनी आश्रम में क्या करता था। एक बकरी थी जिसका नाम बिन्नी था, वो उसकी देखभाल करता था, ठीक है। तो यहाँ पर आश्रम और बिन्नी और देखभाल, ये तीन शब्दों का बच्चे मात्रा में ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। बहुत आसान सा प्रश्न है। ओरल में सभी बच्चे दे देते हैं, लेकिन रिटर्न में थोड़ा सा लिखने में उनको दिक्कत होती है, तो मात्रा का आप ध्यान रखेंगे। दूसरा प्रश्न था पेड़ के लिए विशेषण शब्द लिखने थे चार। तो देखिए विशेषण शब्द होता है जो उस विशेष से, यानी कि जो भी शब्द है उसकी विशेषता बताए, ठीक है। तो यहाँ पर पेड़ की विशेषता क्या, कौन सी कौन सी चीज़ें बताती हैं। देखिए पेड़ कैसा हो सकता है, उसकी क्या विशेषता हो सकती है। पेड़ लंबा हो सकता है, ऊंचा हो सकता है, हरा भरा हो सकता है, सूखा हो सकता है, है ना, बहुत घना हो सकता है और मोटे तने वाला हो सकता है। तो इनमें से जो भी आपको आसान लगे, जैसे हमने यहाँ पर चार लिख दिए हैं वो आप लिख देंगे। जैसे ऊंचा पेड़, लंबा पेड़, हरा भरा पेड़ और सूखा पेड़। आप इसके अलावा जैसे घना पेड़, छोटा पेड़, ठीक है, और इस तरीके से आप लिख सकते हैं जो आपको ठीक लगे। बस एक ही बात का ध्यान रखना है कि मात्रा में गलती ना हो, ऐसा शब्द ना लिखें आप। हमारा तीसरा प्रश्न है कि इन शब्दों के आपको अर्थ बताने थे, है ना। पाठ में आए हुए हैं ये बहुत सारे शब्द हैं। तो खादी होता है जो सूत का बना हुआ मोटा कपड़ा होता है, ठीक है ना। आपके घर में जो रेजे की रजाई होगी तो वो सूत को काट करके चरखे पर फिर उसका कपड़ा बनाया जाता है और उसको बोलते हैं खादी। तो आपको पता ही है गांधी जी ने खादी के बारे में बहुत प्रचार किया था, तो इसलिए ये शब्द आया है हमारे पास। अगला है स्वतंत्र। इसमें बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, है ना, इसमें मात्रा में और लिखने में बड़ी गलतियां करते हैं, तो आप इसको पाँच सात बार लिख के देख लेंगे। स्वतंत्र का मतलब होता है आज़ाद, और दूसरा अगर शब्द आ जाए स्वतंत्रता तो उसका मतलब होता है आज़ादी। ये दोनों शब्द थोड़े से आप एक बार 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 लिख करके देख लेंगे, है ना, तो आपको लिखने में आसानी हो जाएगी।
अगला प्रश्न है हमारा, वाक्य पूरा करो। देखिए, यह मीठा, यहाँ से लिख के आगे डैश डैश लगा दिया है कि आप यहाँ पे क्या लिखेंगे। तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, यह मीठा हलवा है, यह मीठा आम है है ना। तो आप आसान वाला लिखें। तो जैसे देखिए, आम में कोई मात्रा की गड़बड़ नहीं होगी और आपको पता ही है, आम एक चीज़ के बारे में हम बता रहे हैं तो है और है में बच्चे गड़बड़ कर देते हैं। तो यहाँ पर आएगा है, यह मीठा आम है। है पे अगर हम बिंदी लगा देते हैं तो वो हो जाता है प्लूरल, यानी कि इसका बहुवचन है का, उसको बोलते हैं हम हैं। तो अगर हमें ज़्यादा चीज़ों के लिए लिखना पड़े तब हम लिखेंगे हैं। जैसे देखिए, बच्चे दौड़ रहे हैं, तो बच्चे हैं ज़्यादा हैं इसलिए हैं आया, और अगर हम एक बच्चे के बारे में लिखते तो हम लिखते बच्चा दौड़ रहा है। तो आप है और है में ध्यान रखें। एक और इसमें बहुत ज़रूरी बात मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आपका वाक्य पूरा हो जाता है तो आपको पता है पूर्ण विराम लगाना पड़ता है, यानी कि ये जो खड़ा डंडा है, ठीक है, पूर्ण विराम होता है जब आपका वाक्य पूरा हो जाए। तो पूर्ण विराम अगर नहीं लगाएंगे तो विराम चिन्ह वाली गलती में आपके मार्क्स कट काटे जा सकते हैं, ठीक है। मैंने ठंडा शरबत, बस यहाँ तक लिखा और छोड़ दिया आगे। तो आपको पता ही है शरबत को क्या करते हैं, पीते हैं। तो आप सिंपल लिख दीजिए, मैंने ठंडा शरबत पिया, या किसी को दिया है तो आप लिख सकते हैं मैंने ठंडा शरबत दिया। कुछ भी आप लिखिए, बस पूर्ण विराम जरूर लगा दीजिए। आगे था हमारा गरम समोसे। देखो गरम गरम समोसे तो सबको अच्छे लगते हैं ना, तो इसके आगे भी डैश था और पीछे भी डैश था। तो आप इसमें देखिए, आप अपनी तरफ से कोई वाक्य बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये मैंने आसान आसान वाक्य बनाए हैं ताकि आपको लिखने में गड़बड़ ना हो। यहाँ पर जो मैंने आया है ना, इसमें भी बच्चे बड़े लिखने में गड़बड़ करते हैं, तो आप ध्यान से लिखेंगे थोड़ा सा। तो बहुत आसान सा वाक्य बनाया है, मैंने गरम समोसे खाए, ठीक है। या फिर आपने किसी को दिए हैं या खरीदे हैं आपने, तो आप वो भी लिख सकते हैं, मैंने गरम समोसे खरीदे, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो आप बस आसान सा वाक्य बनाइए ताकि आपकी मात्रा में ज़्यादा गलतियाँ ना हो, ठीक है। और पूर्ण विराम ज़रूर लगा देंगे, या फिर अगर क्वेश्चन मार्क वाला ऐसा कोई वाक्य है जिसमें कोई प्रश्न पूछा जाए तो आप प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देंगे, ठीक है। तो ये था हमारा छोटा सा एक टेस्ट जो हमने क्लास में लिया था और ये थे उसके आंसर्स। तो सभी बच्चे जिनका जो भी गलत है वो अपना कर लेंगे और आगे प्रैक्टिस करते रहेंगे।